मैंने सुनी हैं उनकी सारी बात, जान पुर्वक सुनी हैं, मैं मंत्री जी से भी बात करूँगा और मुख्य मंत्री जी से भी बात करेंगे और बिल्कुल इंसाफ करेंगे इस वामले में सर मंत्री जी को काफी पहले से जब से ये खेल मंत्री थे तब से इनसे काफी उम्मीदे रही हैं हमेशा और इन्होंने हमेशा हेल्प किया है आज बेटी आते ही बस तुरंत मुद्दा सुना और हमेशा ही इन्होंने हमेशा मदद की है और आज भी मुझे पूरा विश्वास था ये डेफिनेटली ये मेरी बात सुनेंगे टाइम देंगे और जो भी हक की बात न्याई की बात है ये उसके पक्ष में जरूर मदद क्या है पूरा मामला तो बताएंगे आप अमारे दर्श को जी ये थोड़ा सा काफी मतलब इस पूरे साल फैबर वरी स्याबी तक काफी हैरेश्मेंट का मामला था स्पोर्स मिनिस्टर के अगें संदीप सिंग के तो काफी बारी उन्हें मना किया प्यार से चीज़े मना की अगट उनकी वो हरकते लगातार चल रहे थी बंद होने का नाम ही नहीं ले रहे थी तो एक होता है कि इनसान कब तक चुप रहेगा आप जितना आवोइड करोगे करोगे लेकिन एक टाइम ऐसा आता है कि आपको आवाज उठानी पड़ेगी तो उन्होंने मुझे हर किया है तो एक एंड होता है हर चीज का जो मेरा हो चुका था अभी जी मंत्री जी ने क्या आपको लगता है कि कारवाई होईगी मुझे पूरा विश्वास उनके खिलाफ पर्चादा खिल हो चुका है मैंने अभी अभी मुझे यहीं से पता चला है और पूरी कारवाई पर पूरी आम जनता पर पूरा भरुसा है तो लेकिन यह जब तक इस कुरसी पर बैठे रहेंगे तो सिंपल सी बात है इसमें मतलब जो भी इन्वेस्टिगेशन होएगी उसमें प्रोब्लम्स आएंगी तो यह मेरी खुद की भी राय है कि जब तक यह इस्तिफा नी होंगी जी बिल्कुल इनको इस्तिफा और साथ ही जो इन्होंने मेरे साथ किया है उसकी ने कड़ी से कड़ी सजा मिले और ये इंसान सब को पता चलना चाहिए कि एक आप उलम्पिक लेवल पे खेल के और आप एक दूसरे नेशनल टीम के इंडियन टीम के अथलीट के साथ पैसे दूर्विवार कैसे कर सकते हैं जी बिल्कुल इनको कड़ी से कड़ी सजा मिलने चाहिए और मैं उस चीज पर पूरा स्टैंड लूँगी और आखरी दम तक मैं इस चीज पर लडाई करूंगी और ये उस मतलब जिस इंसान में इतना गलत किया इसको पूरी की पूरी सजाबी मिलेगी और पूरा न्याय होगा इसमें मुझे पूरा भरोसा है बिल्कुल होगा कुछी लोग इनके हक में आ रहे हैं आपके ही डिपार्मेंट के या जो लोगो चाहिए जो इनकी हक के अंदर प्रेस को भी करके आए चलिकर क्या गयांगी इसमार ये देखिए सब क्योंकि अपनी पर्सनल च्वाय से बट जो चीज मेरे साथ हुई ये अगर उनके साथ हुई होती या उनसे रिलेटिड किसी के साथ भी होती तो उन्हें समझ में आता जरूर आता लेकिन आज वो मेरा दर्द देखनी पा रहे हैं लेकिन दीरे-दीरे मुझे पूरा भरोसा है जैसे जैसे टाइम जाएगा क्योंकि देखो चोटी मोटी खिचर-पिचर चीजे हो जाती है क्योंकि हमेशा टाइम सरकम्स्टेंस कब किस टाइम कैसे होते हैं यह कोई नहीं जानता बट ड़सन मीन कि छोटी मोटी नोग जो हर किसी की एक नॉर्मल आदमी से लेके खिला कोई और भी लोग ऐसे है जो दभी आवाज के अंदर पीछे से सामने ना रहे हो मीडिया के जैसे आपने इम्मत दिखा दी ना कुछ आ रहे हो सर मैं खुद एक प्लेयर हूँ तो सोचे मेरे में कितना पेशन्स लेवल होगा कि मैंने फरवरी से आप भी तक इस इंसान कितनी घटिया हरकते मैंने सर स्पोर्स इन सब चीजों के माहल में खराब ना हो और लोग स्पोर्स के लिए गलत राय ना बनाई से लिए मैंने पू से तो यह प्यार से इसकी चीजे पूरी नहीं होई तो फिर इसने ओफीशली हमेशा कोई ना कोई ऐसा एटमोस्फेर तयार किया है कि यह लड़की तो चलके मेरे पास ही आएगी क्योंकि पहले मैं एक एथलीट थी स्टेट की तो भी मैं एक स्पोर्स मिनिस्टर के अंडर म में काम कर रही हूं तो इन्होंने हर वो चीज की बाज नहीं आए अपनी हरकतों से तो मेरा सब्र बिल्कुल पेशन्स जवाब दे चुका था और इसलिए मुझे आना ही पड़ा बाहर मेरा सवाल है कि कुछ और लोग भी आपकी तरह जो की सामने नहीं आप आ रहें डर के म मुझे पूरी उमीदे हैं कि जैसे ये इंसान इस्तिफा देगा ये सलाकों के पिछे होगा तो शायद वो लोग भी आएंगे जरूर आएंगे वो सामने